हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुसके में हम उप्चार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें आज हम आपको बताएंगे गुरुवार को जन्मे लोगों के लिए कैसा रहने वाला है साल 2019 इसमें हम जानेंगे गुरुवार को जन्मे लोगों का सवभाव, सिक्षा, करियर, लव लाइफ, आर्थिक इस्तिति और उनका स्वासति कैसा रहेगा आने वाले साल 2019 में सबसे पहले बात करते हैं गुरुवार को जन्मे लोगों की लकी चीज़ों के बारे में लकी नमबर चार लकी डे मंगलवार और गुरुवार लकी कलर पीला आईए जानते हैं गुरुवार को जन्मे लोगों के सवभाव के वारे में गुरुवार को जन्मे जातकों के स्वामी ग्रह तेव गुरु ब्रहश्पती माने गए हैं जिस कारण इस दिन जनमे जातकों पर ब्रहस्पती ग्रह का बहुत अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। गुरवार के दिन जनमे जातक बेहत साहसी, महनती और गुद्धिमान होते हैं यह हर मुस्किल का सामना बड़ी ही समझदारी के साथ करते हैं। यह बहुत अधिक व्यभार कुशल होते हैं जिस कारण इनके दोस्तों की संख्या भी बहुत अधिक होती है। इस दिन जनमे जातक बहुत अधिक टैलेंटेड, स्मार्ट और इंटेलिजन्ट होते हैं। दूसरों के लिए इनके दिल में दया भावना भी देखने को मिलती है। मानवता की सेवा के लिए ये सदा हितत पर रहते हैं। किसी जरुरत मन के लिए जितनी भी सेवा इनसे हो सके ये उतनी जरूर करते हैं। गुरुवार के दिन जन्मे जा तक दिल के बहुत अच्छे होते हैं। आईए अप जानते हैं साल 2019 में इनकी लव लाइफ के बारे में। राशिफल 2019 के अनसार प्रेम संबंदों के मामले में ये साल आपके लिए शानदार रहेगा। इस साल आप अपने प्रेम संबंदों के मामले में कुछ फैसले दिल के सांसा दिमाग से भी लेंगे। साथ ही अपने पार्टनर को स्पेशल फील कराने की कोशिश करेंगे। आप अपने रिष्टे और प्यार के प्रती बेहत इमानदार रहेंगे। इस साल आपके वेवाहिक रिष्टों में मजबूती आने के योग बन रहे हैं। अपने जातकों में देवगुरु ब्रहश्पती का प्रभाव बहुत अधिक परता है। जोतिश अनुसार देवगुरु ब्रहश्पती को ग्यान और बुद्धी का कारक माना गया है। इस साल आप अपनी मेहनत से परिक्षा में अच्छे परिणाम हासिल करने में कामियाब रहेंगे और अच्छे परिणाम के साथ ही आप अपने करियर को एक नई दिशा की ओर ले जाएंगे। आपकी सफलता से आपके घर परिवार के सदस्यों के साथ ही आपके सिक्षक भी आपसे काफी प्रसन रहेंगे। आईए अब जानते हैं साल 2019 में इनके नौकरी और व्यवसाई के बारे में। भविश्चिफल 2019 के अनुसार गुरुवार को जन्मी जातकों के लिए नौकरी और व्यवसाई के ब्रिष्टी से ये साल उत्तम रहेगा। इस साल आपके करियर को एक नई दिशा मिलेगी। नौकरी कर रहे जातकों के लिए ये साल समझदारी और सूझबूच के साथ सफलता हासिल करने का रहेगा। नीजी सस्तानों में काम करने वाले ऐसे जातक जो नौकरी से संतुष्ट नहीं हैं उन्हें इस साल कुछ अच्छे अफसर मिल सकते हैं। वहीं गुरुवार के दिन जन्मी वो जातक जो बिजनस से जुड़े हैं उनके लिए भी ये साल बहतर फल देने वाला होगा। बिजनस के सिलसिले में आपकी मुलाकात कुछ नई लोगों से हो सकती है जिसके चलते आपको बिजनस में अच्छा फाइदा भी हो सकता है। आईए अब जानते हैं साल 2019 में इनके पारिवारिक जीवन के बारे में। राशीफल 2019 के अनुसार गुरुवार के दिन जन्मे जातकों के लिए ये साल पारिवारिक दृष्टी से बहुत बढ़िया रहेगा। इस साल आपके परिवार में खुशियों का सिलसिला बना रहेगा। कोई ऐसे खुशकबरी आपके परिवार में दस्तक दे सकती है जिसका आपको और आपके परिवार के लोगों को काफी समय से इंतजार था। घर के युवावर के सिक्षा में अच्छे प्रदर्शन से घर में खुशियों का माहौल बनेगा। घर के बड़े बुड़े सदस्यों का खास खयाल रखें। साल के मद्ध में घर में किसी मांगलिक कारिका आयोजन भी हो सकता है। अपनी फैमली और बच्चों के साथ आप घूमने का प्लान भी बना सकते हैं। पारिवारिक दृष्टी से ये साल आपके लिए काफी शुब है। आईए अप जानते हैं साल 2019 में इनके आर्थिक भवशिफल के बारे में। राशिफल 2019 के अनुसार इस वर्ष आपके आर्थिक इस्तिती सामाने रहेगी। इस साल आपके खर्चों में व्रद्धी होने के भी आसार हैं। आर्थिक इस्तिती को बहतर बनाने के लिए आपको कारिशेतर में और अधिक महनत के सांथी कुछ एक्स्ट्रा एफ़र्स भी लगाने होंगे। आर्थिक इस्तिती में उताचराव के बावजुद भी आप धन संचय करने में काम्याब रहेंगे। इस वर्ष जहां एक ओर तो आपको अचानक धनलाव हो सकता है तो वहीं दूसरी ओर आपके अनावश्य खर्चों में भी व्रद्धी हो सकती है। मार्केटिंग और शेयर मार्केट से जुड़े लोगों के लिए ये साल फाइदे कर रहेगा। इस साल आपको धन्रद्धी होने की संभावनाय है। आईए अब जानते हैं साल 2019 में इनके स्वास्ति के बारे में। राशीफल 2019 के अनुसा और गुरुवार के दिन जन्वे जातकों के लिए ये साल स्वास्त के दृष्टी से शुब रहेगा। काम की अधिक्ता के कारण आप थोड़ी ठकान महसूस करेंगे। उत्तमस्वास्त पाने के लिए आपको योग और व्यायाम करना चाहिए। व्यायाम के साथ ही आप अपने खाने पीने का भी खास खयाल रखें। दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचान उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।